हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने YouTube channel hashtag creative arti porwal में। दोस्तों मैं हूं आरती और जो आज की वीडियो है ये सारे स्टूडेंट्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दूं, चाहे वो नीट के स्टूडेंट्स हों या जेईई के स्टूडेंट्स हों या किसी बोर्ड के स्टूडेंट्स हों या प्राइमरी जूनियर किसी भी क्लास के स्टूडेंट हों, ये जो आज का वीडियो है सभी के लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि एक बहुत ही महत्वपूर्ण फैसला आया है जो पोखरियाल जी ने अभी अभी जारी किया है। तो मैं सारा एक एक करके सभी के लिए बताऊंगी, लेकिन उसके पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके आगे जो बेल आइकन का बटन है उसे भी प्रेस कर दीजिए ताकि सारी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक और शेयर करिएगा। तो चलिए दोस्तों आपको बताते हैं। दोस्तों जैसा कि मालूम है कि नीट स्टूडेंट्स के लिए पोखरियाल जी ने एक बहुत बड़ा फैसला सुनाया है। जी हाँ, जो neet 2021 का एग्जाम है वो अब दो बार होगा साल में। तो दोस्तों ये बहुत बड़ी न्यूज़ है नीट स्टूडेंट्स के लिए। इसी तरीके से कल का दिन बहुत ही महत्वपूर्ण था, बहुत सारे फैसले उन्होंने दिए हैं जो प्राइमरी के बच्चे हैं, जूनियर के बच्चे हैं और जो बोर्ड के बच्चे हैं, सभी के लिए उन्होंने एक एक करके न्यूज़ निकाली है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको बता दूं, जो बोर्ड एग्जाम के बच्चे हैं उनकी पूरी डेट शीट आ चुकी है और डेट शीट के बारे में मैंने आपको जो है बताया था पहले भी, तो उस डेट शीट के हिसाब से ही अब आपके एग्ज़ाम होंगे। और इसके बाद उन्होंने जो बोर्ड के एग्ज़ाम देने जा रहे हैं बच्चे, उनके लिए एक और फैसला सुनाया था कि अब साल में दो बार वो परीक्षा दे सकेंगे। जी हाँ दोस्तों, अगर आपकी एक परीक्षा में नंबर कम आते हैं तो आप दोबारा दे सकेंगे। इसी तरीके से अब स्कूल आपको पता है खुलने लगे हैं, जो इसके बाद फर्स्ट टू एट तक के स्कूल है वो भी खोले जाने की पूरी तैयारी हो गई है। जैसा कि न्यूज़ पहले ही आ गई थी कि आठवीं तक के स्कूल, छठी से आठवीं तक के स्कूल जो है दस तारीख से खोले जाएंगे। तो दोस्तों अभी अभी एक नई गाइडलाइंस जारी की गई है, उसके बारे में आपको बताऊंगी कि किस तरह से ये स्कूल 10 तारीख से खोले जाने की तैयारी है। तो दोस्तों फर्स्ट टू एट्थ तक के बच्चों का स्कूल किस तरीके से खुलेगा और किस किस दिन उनको जाना पड़ेगा, ये सारी न्यूज़ आपको बताऊंगी। तो दोस्तों पहले इसको इस तरह से समझ लीजिए, इसको दो भागों में बांटा गया है। सिक्स टू एट तक की जो क्लासेस हैं ये 10 फरवरी से लगेंगी और क्लास वन टू फिफ्थ तक की जो क्लासेस है वो 1 मार्च से लगेंगी। तो दोस्तों पूरी न्यूज़ आपको बता रही हूँ। सूबे के परिषदीय व निजी प्राथमिक तथा उच्च प्राथमिक स्कूलों को खोलने के लिए ये गाइडलाइंस जारी कर दी गई है। बिल्कुल अभी अभी नई गाइडलाइंस आई है। हफ्ते में दो दिन ही कक्षाएं लगाई जाएंगी। एक दिन में सिर्फ 50% विद्यार्थी ही कक्षा में आएंगे, मतलब अल्टरनेट करा जाएगा। अगर क्लास में 40 बच्चे हैं तो 20 बच्चे एक दिन बुलाए जाएंगे और 20 बच्चे एक दिन बुलाए जाएंगे। तो इस तरीके से देखा जाए तो सिर्फ हफ्ते में एक ही दिन बच्चे को स्कूल जाना होगा।
इसके बाद अगर जो एक विद्यार्थी को अभी भी हफ्ते में एक ही दिन स्कूल आना होगा। इसके बाद बेसिक शिक्षा निदेशक जी ने बताया है कि जो वन टू एट तक की समय सारणी भी घोषित कर दी गई है स्कूलों को कोविड से बचाने के लिए। तो 10 फरवरी से एक से लेकर कक्षा पाँच तक के स्कूल जो है वो एक मार्च से खोले जाएंगे और इसके लिए अभिभावकों से, पेरेंट्स से उनको एक सहमति पत्र भी लेना अनिवार्य होगा। अगर पेरेंट्स चाहेंगे तो ही वो बच्चे को भेज सकते हैं, कोई कंपलसरी नहीं होगा उनका जाना। और विद्यार्थी यदि घर से ही पढ़ाई करना चाहता है तो वो घर से पढ़ाई कर सकता है। और ऐसे जो स्टूडेंट्स हैं वो ऑनलाइन अपनी पढ़ाई करेंगे और अपनी पढ़ाई की मॉनिटरिंग करना उनको शिक्षक की जिम्मेदारी दी जाएगी। इसके बाद दूर दूर बैठाया जाएगा। सारी जो भी सुविधाएं हैं पेयजल की, पीने की और खाने की, शौचालय की, ये सारी सैनिटाइज युक्त होंगी। पूरी स्कूल वालों को ये पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी पड़ेगी कि कोई भी बाहर से जो है व्यक्ति बिना सैनिटाइज हुए ना आए और हर विद्यार्थी, शिक्षक व स्टाफ को अनिवार्य रूप से मास्क पहनकर स्कूल जाना पड़ेगा। तो मेन जो इनकी उन्होंने निकाली है कि कक्षा एक से पाँच तक की जो क्लासेस है वो किस तरह से चलेंगी, यानी प्राथमिक स्तर की और उच्च प्राथमिक स्तर की। तो दोस्तों पूरा वीडियो ध्यान से सुनिएगा, बीच में बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। एक से पाँच तक के बच्चों के लिए फर्स्ट और फिफ्थ की क्लासेस सोमवार, मंडे और थर्सडे को, फिर सेकंड और फोर्थ की क्लास ट्यूसडे और फ्राइडे को, और जो थर्ड की क्लास है वो वेडनेसडे और सैटरडे को लगाई जाएंगी। तो दोस्तों इस तरीके से डिवाइड किया गया है प्राथमिक स्तर की कक्षाओं को और उच्च प्राथमिक स्तर की कक्षाओं को देख लेते हैं। जो सिक्स्थ क्लास है वो मंडे और थर्सडे, सेवन्थ क्लास ट्यूसडे और फ्राइडे, एट्थ क्लास वेडनेसडे और सैटरडे को लगाई जाएगी। इसके बाद आपको बता दूं कि और जो भी उनकी प्रेजेंस है उस पर सख्ती नहीं की जाएगी। जो है बच्चों को उनको जो है ज़रूरी नहीं होगा स्कूल आना, अगर उनके पेरेंट्स चाहेंगे तो ही वो स्कूल जाएंगे। और कोई भी स्कूल में एक्टिविटी, सांस्कृतिक कार्यक्रम नहीं ऑर्गेनाइज कराए जाएंगे। समारोह, त्योहार, खेलकूद, किसी भी प्रतियोगिता का आयोजन नहीं कराया जाएगा। और अगर इसके बाद उन्होंने गाइडलाइंस में ये भी कह दिया है कि अगर संक्रमण फैला तो स्कूल जिम्मेदार नहीं होगा। अभिभावकों को ये सहमति पत्र दी जाएगी, उस पर साइन कराया जाएगा, उस पर स्पष्ट रूप से लिखा होगा कि कोरोना से बचाव के लिए स्कूल हर संभव प्रयास करेगा, लेकिन वो यह गारंटी नहीं लेगा कि कोरोना किसी बच्चे को होगा या नहीं होगा। तो ऐसे में विद्यार्थी को स्कूल भेजना पूरी तरह अभिभावक की स्वेच्छा पर है। यदि संक्रमण फैलता है तो स्कूल प्रशासन जिम्मेदार नहीं होगा।
ऐसे में यदि विद्यार्थी के शरीर का तापमान 100 डिग्री फ़ारेनहाइट से अधिक है तो उसे सांस लेने में दिक्कत हो रही, खांसी जुकाम के लक्षण है तो उसको स्कूल ना भेजें। किताब, पेन व पेंसिल एक दूसरे को नहीं देंगे, कोई भी शेयरिंग नहीं होगी। हर स्टूडेंट अपना अलग अलग सारा सामान लेके जाएगा। बसों, जो स्कूल बस हैं, वैन है, उनको भी सैनिटाइज करना अनिवार्य होगा और स्कूल के अंदर कैंटीन वगैरह नहीं चलेगी और बाहरी वेंडर जो बाहर लगाते हैं खाने पीने के, उसको भी स्कूल के अंदर जो है कोई भी बच्चा लेके सामान नहीं आएगा। और फिजिकल जो डिस्टेंस है, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन होगा, मास्क लगाना जरूर होगा और इस तरह के सारे नियम निकाले गए हैं। तो सबसे जो मेन इसमें पॉइंट यही है कि हफ्ते में जो दो दिन क्लासेस लगाई जाएंगी उसमें भी आधे आधे बच्चे बुलाए जाएंगे। इसका मतलब यही है कि एक बच्चे को हफ्ते में एक ही दिन क्लास जाना है और वो मैंने आपको डेट सॉरी दिन बता दिए हैं किस किस दिन जाना है। तो दोस्तों ये गाइडलाइन आई है फर्स्ट टू एट्थ के लिए और नाइन्थ से ट्वेल्थ तक के स्कूल के बच्चों की क्लासेस चलने लगी हैं। जैसा कि आपको मालूम है ये पहले ही खोले जा सक खोले जा चुके हैं और बोर्ड की जो है डेट भी आ गई है। तो आप लोग अपने एग्ज़ाम की तैयारी करते रहिए। अगर ऑनलाइन आपकी पढ़ाई हो रही है तो उसको भी करते रहिए। स्कूल जाने में कोई दिक्कत नहीं, अगर आपके पेरेंट्स चाहते हैं तो आप स्कूल जा सकते हैं, स्कूल वाले आप पे कोई जोर ज़बरदस्ती नहीं करेंगे, ठीक है। और नीट वाले बच्चों के लिए मैंने आपको बताया था, पहले भी न्यूज़ दी थी कि आपका एग्ज़ाम दो बार होगा और इसकी डेट अभी तक नहीं आई है। जैसे ही कोई डेट आएगी तुरंत आपको बता दी जाएगी। तो आज का जो ये वीडियो था ये सारे स्टूडेंट्स के लिए था, इसमें मैंने सारे स्टूडेंट्स के लिए कोई ना कोई खबर दी है। जैसा कि कल पोखरियाल जी ने ऑनलाइन जो लाइव किया था, मीटिंग की थी, उसमें ये सारी गाइडलाइंस जारी की हैं। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक और शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you.